ये जनत्त प्रियाग राज में बरिस पुलिस अधिक्षक महजदे के निर्देश के क्रम में यमनापार शेत्र में आज एक सखन चेकिंग एवन तलाशी अभियान चलाए जा रहा था जिसमें के विशेश करके जो गुमंतु प्रजाती के लोग होते हैं जिनका कोई ठोट हिक गंटे का चलाए जा रहा था इसी दौरान थाना मांडा पुलिस द्वारा लाल गंग बिंजापूर रोड पर एक चेकिंग पार्टी को निकाला गया था क्योंकि वो निर्जन और सूंसान इलाका पड़ता है और वहां से कई बार अंतर जन्पदिय आप राधियों की आवा उदर चेकिंग करने के लिए निकली थी तो दो व्यक्ति इन्हें दिखाई आते देते हैं जिनके द्वारा जब पुलिस पार्टी के द्वारा इन्हें रोका गया तो उनके तरफ से पुलिस पार्टी को देखते हुए और उनकी सज़क्ता और सक्रीता को देखते हुए एक वेक्ती प्रदीप हुमार उर्फ जोशी खरवार इसके पैर में गोली लगने से घाहिल हो गया है तता इसका एक अन्य साथी अनीश खरवार मौके से भागता हुआ पुलिस पार्टी द्वारा दोड़ा करके पकड़ लिया गया अभी तक की प्रारंटविक बूस्ताच में ये सामने आया है कि ये डूनों मूलता बिहार प्रदेश के रहने वाले हैं तथा यहां पर बुर्शत वार परिवार कया वे साथियों के उहीं प्रिवारी। के साथ में किसी एक जन्तत में डेरा डाल करके रहने लगते हैं तथा निर्जन सुन्सान इलाकों के आसपास बस्तियों में जो भी घर बाहर की तरफ इस्थित रहते हैं और जिनमें कुछ लोग बृत हो सकते हैं या जिनके पास कुछ सुने चांदी के अबूशन हो सकते हैं उनके रेकि करके और शहद और महुा बेचने के बहाने ये लोग वहाँ पर पहुशते हैं तथा कई और जारों का इस्तिमाल करके ये लोग वहाँ पर हत्या के साथी वहाँ पर चॉरी लूट गटना को अंजाम देते हैं प्रारम्मिक पूस्ताच में अभियुक्तों ने यह भी बताया है कि गत वर्ष जो एक 13 अध्या काण गवा था ग्राम आंधी खाना मानना में